नमस्कार, स्वागत है आप सभी का मेरे साथ NewsroomPost पर। राजधानी Delhi में एमसीडी चुनाव के नतीजे आ रहे हैं, रुझान आने शुरू हो चुके हैं और वो दिन आ गया है जिसका सभी को बेसब्री से इंतजार था, खासतौर से Delhi वासियों को तो बड़ी बेसब्री से इंतजार था। चार तारीख को मतदान हुआ था और तेरह हजार से ज्यादा उम्मीदवारों की जो किस्मत थी वो दांव पर लगी हुई थी और आज सुबह आठ बजे से मतगणना शुरू हो गई, वोटों की गिनती शुरू हो गई। Delhi में जो ढाई सौ वार्ड हैं उन पर वोट डाले गए थे और आज सुबह आठ बजे से गिनती आना शुरू हुई है। तो जो सबसे बड़ी खबर इस वक्त मैं आपको बता दूं, ढाई सौ सीटों के, ढाई सौ वार्डों के सभी के रुझान सामने आ चुके हैं, जिसमें से BJP इस वक्त एक सौ छब्बीस सीटों पर आगे चल रही है, AamAadmiParty एक सौ अट्ठारह सीटों पर आगे चल रही है, वहीं जो Congress है वो पांच सीटों पर इस वक्त बढ़त बनाए हुए आगे चल रही है। तो जो हमने तस्वीर एग्जिट पोल्स में देखी थी, वहां पर एग्जिट पोल्स में AamAadmiParty को स्पष्ट बहुमत दिखाया गया था और BJP को वहां पर दिखाया गया था कि वो AamAadmiParty से लगभग तीस से चालीस सीटें पीछे रह जाएगी। लेकिन यहां पर जो नतीजे हमें दिखा रहे हैं, जो रुझान हमें आना शुरू हुए सुबह आठ बजे के बाद से, वो ये दिखा रहे हैं कि BJP और AamAadmiParty में एकदम कांटे की टक्कर चल रही है और सेकंडों के हिसाब से वहां पर नतीजे बदलते हुए हमें देखने को मिल रहे हैं। कभी BJP आगे हो जाती है, कभी AamAadmiParty आगे हो जाती है, कभी दोबारा से फिर AamAadmiParty जो है वो पीछे हो जाती है और BJP बढ़त बना लेती है। जो अलग-अलग वार्ड हैं Delhi के, ढाई सौ वार्ड हैं, उन सभी के नतीजे आना शुरू हो चुके थे और दोपहर तक जो तस्वीर है वो लगभग लगभग साफ हो जाएगी कि किसकी सरकार इस बार एमसीडी में बनने जा रही है। और इस वक्त भी मैं आपको बता दूं कि जब मैं आपसे बातचीत कर रहा हूं, एक सौ बाईस सीटों पर BJP आगे हो चुकी है। अभी एक सौ छब्बीस सीटों पर चल रही थी, लेकिन चार सीटों पे वहां पर रुझान अभी आ रहे हैं चूंकि, तो चार सीटें कम हो गई हैं। AamAadmiParty एक सौ बीस सीटों पर है, Congress छह सीटों पर है और जो अदर्स पार्टियां हैं वो दो सीटों पर आगे चल रही हैं। तो अभी के हिसाब से ये वहां पर गणित चल रहा है। इसके अलावा मैं आपको ये भी बताना चाहूंगा कि AamAadmiParty में जश्न की जो तैयारियां हैं वो पहले से शुरू हो गई थी। जब एग्जिट पोल्स सामने आए थे उसके बाद से ही AamAadmiParty के दफ्तर में सजावट करना शुरू कर दिया गया था। वहां पर गुब्बारे और तमाम जश्न की जितनी भी चीजें होती हैं वो सभी लगानी शुरू कर दी गई थी और लगातार इस तरह की तस्वीरें AamAadmiParty के दफ्तर से भी सामने आ रही थी। सोमवार शाम और मंगलवार के मंगलवार से ही वहां पर तैयारियां शुरू हो गई थी, लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि जिस कंफर्ट मेजोरिटी को लेते हुए AamAadmiParty एग्जिट पोल्स में हमें दिखाई दे रही थी, उतनी कंफर्टेबल मेजोरिटी AamAadmiParty को नहीं मिलेगी। BJP की तरफ से उसे कड़ी टक्कर मिल रही है और बहुत ही ज्यादा यहां पर रोमांचक मुकाबला हो चुका है AamAadmiParty और BJP के बीच में। देखने वाली बात यह होगी कि इस कांटे की टक्कर में कौन बाजी मारता है। यहां पर मैं आपको कुछ अपडेट्स जल्दी से बता देता हूं जो अभी तक की अपडेट्स सामने आए हैं। उसमें यह है कि Delhi में जो BJP के नेता हैं हरीश खुराना, उन्होंने कहा कि हमने कोरोना काल में भी कचरे के निपटारे के लिए काम किया था। BJP ने एमसीडी में पंद्रह सालों में इतना काम किया है, हमें विश्वास है कि अगला मेयर भी हमारी पार्टी का ही होगा। तो BJP के जो नेता हैं वो इन रुझानों से कहीं ना कहीं आश्वस्त नजर आ रहे हैं। हालांकि हो सकता है एग्जिट पोल्स सामने आने के बाद जो उनकी उम्मीदें थी उन पर कुछ हद तक पानी फिरा हो, लेकिन अब दोबारा से जब नतीजों का दिन आया है और नतीजे आने शुरू हुए हैं तो एक बार फिर से उम्मीदों का जो उम्मीदें की जो किरणें हैं वो BJP के लिए जाग गई हैं। और इस बार अब जो अपडेट आ रही है उसके हिसाब से मैं आपको बता दूं, BJP 119 सीटों पर आगे चल रही है और बहुमत का जो आंकड़ा है उसके सबसे ज्यादा नजदीक BJP ही है। AamAadmiParty 120 सीटें, वो भी कड़ी टक्कर BJP को दे रही है। दोनों के बीच में कांटे का मुकाबला जारी है। Congress सात सीटों पर आगे चल रही है और अदर्स पार्टी चार सीटों पर आगे चल रही है। तो Congress इस पूरी तस्वीर में आपको कहीं भी दिखाई नहीं देगी। पांच सीटें, चार सीटें, छह सीटें, इसके आगे Congress बढ़ नहीं पा रही है। AamAadmiParty ही एक ऐसी पार्टी है जो BJP को इस वक्त एमसीडी में कड़ी टक्कर देती हुई नजर आ रही है। दूसरी तरफ जो सुबह कुछ तस्वीरें आई थी उसमें मनीष सिसोदिया सीएम ArvindKejriwal के घर गए थे, इस तरह की भी जो अपडेट थी वो सामने आई। इसके अलावा जब रिजल्ट आया तो उससे पहले AamAadmiParty का एक नया बैनर भी सामने आया था जिसमें यह लिखा था कि अच्छे होंगे पांच साल एमसीडी में भी केजरीवाल। तो ये जो नारा था ये एमसीडी चुनाव में हमें कहीं नहीं दिखाई दिया, लेकिन जब नतीजों का दिन आया है तो ये जो पोस्टर है, ये जो बैनर है, ये AamAadmiParty की तरफ से नया नारा दिया गया है। इसके अलावा जैसा कि मैंने आपको बताया, सोमवार शाम से ही जो चहल पहल थी, जो हलचल थी, वो बढ़ चुकी थी AamAadmiParty के दफ्तर में। इस बार एमसीडी के चुनाव में तेरह सौ उनचास जो कैंडिडेट थे वो मैदान में उतरे हुए थे, जिनमें से सात सौ नौ महिला प्रत्याशी थीं। BJP और आपने सभी ढाई सौ सीटों पे अपने कैंडिडेट उतारे थे, जबकि Congress के दो सौ सैंतालीस कैंडिडेट इस बार चुनाव लड़ रहे थे। वहीं जो जेडीयू है, जो नीतीश कुमार की पार्टी है, उन्होंने तेईस सीटों पर, तो ओवैसी की पार्टी एमआईएम ने भी पंद्रह सीटों पर अपने कैंडिडेट इस बार एमसीडी के चुनाव में उतारे थे। इसके अलावा जो बीएसपी मायावती की पार्टी है, एक सौ चौहत्तर कैंडिडेट उनके थे। एनसीपी शरद पवार की पार्टी उनतीस कैंडिडेट उनके थे। इसके अलावा इंडियन मुस्लिम लीग ने बारह और सीपीआई कम्युनिस्ट पार्टी ने तीन कैंडिडेट अपने उतारे थे। इसके अलावा जो छोटी पार्टियां हैं उनके भी चार कैंडिडेट थे और समाजवादी पार्टी का भी एक कैंडिडेट इस बार यहां पर एमसीडी चुनाव में मैदान में था। हालांकि ये सभी छोटी-छोटी पार्टियां हैं, जो मुख्य टक्कर है वो BJP और AamAadmiParty के बीच ही है। इसके अलावा लगातार ये दावा किया जा रहा था दोनों ही पार्टियों की तरफ से, फिर वो चाहे BJP हो चाहे AamAadmiParty हो, जब से चुनाव का चुनाव का जो नोटिफिकेशन है वो चुनाव आयोग ने जारी किया था, उसके बाद से लगातार सियासत गर्मा रही थी। सियासत इस मुद्दे पर जारी थी, कभी कूड़े के पहाड़ को लेकर, कभी Delhi में साफ सफाई को लेकर, कभी जो है वो यमुना जी की सफाई को लेकर, और भी तमाम ऐसे मुद्दे थे जो गहरा रहे थे, जिन पर लगातार सियासत Delhi में चल रही थी। और आज वो दिन है जब Delhi की जनता ने जो अपना फैसला सुनाया है उसके सामने आने का दिन है। और चूंकि हमारा देश एक लोकतांत्रिक देश है तो यहाँ पर जनता ही जनार्दन होती है और जनता ने MCD में चुनने के लिए, अपना पार्षद चुनने के लिए किसको वोट दिया है, ये तस्वीर अब सामने आ रही है। इसके अलावा BJP और AamAadmiParty में लगातार कांटे की टक्कर जारी है। इस वक्त भी AamAadmiParty 122 और BJP 121 सीटों पर लगातार बढ़त बनाए हुए है। तो अभी और क्या-क्या अपडेट्स निकल के इसमें सामने आते हैं, एमसीडी चुनाव में दिन भर क्या कुछ हलचल होती है, क्या कुछ चहल पहल होती है BJP के खेमे में, AamAadmiParty के खेमे में, और कौन इस बार एमसीडी में बाजी मारकर ले जाता है, ये सभी अपडेट्स हम आपको दिन भर देते रहेंगे NewsroomPost.com के जरिए भी, और आप हमारे यूट्यूब चैनल पर भी लगातार उन अपडेट्स को पाते रहेंगे। तो फिलहाल अभी के लिए मुझे दीजिए इजाजत, फिर आपसे मुलाकात होगी। नमस्कार।